दोस्तों जियो फ़ोन में ये प्रॉब्लम बहुत देखने को मिलता है जिसमें चार्जिंग ज़ीरो परसेंट ही शो करता है, उससे आगे बढ़ेगा भी नहीं और दोस्तों फ़ोन ऑन भी नहीं होगा। तो ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों अक्सर जियो फ़ोन में आता है। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल Mobile Tech Deep में। दोस्तों आज हमारे पास आया हुआ है जियो का F320B, जिसमें प्रॉब्लम ये है कि ये बैटरी से ऑन नहीं हो रहा है। ये <clears throat> बैटरी आपका फुल चार्ज है तो भी ऑन नहीं होगा, लेकिन आप बैटरी लगा के चार्जिंग लगाएंगे तो ये ऑन हो जाता है। दोस्तों ये फ़ोन अदर शॉप से रिपेयर होके आया है, कोई टेक्नीशियन इसको रिपेयर करके देख चुका है, फिर भी ये इसका सॉल्यूशन नहीं कर पाया है। तो ये मेरे पास आया हुआ है, आइए आपको मैं एक बार चेक करके भी दिखा देता हूँ। एक बार हम डीसी से चेक कर लेते हैं, तो वीडियो पे बने रहें। देख सकते हैं ये डीसी से हम ऑन कर रहे हैं फ़ोन को, तो ये ऑन हो जा रहा है। तो दोस्तों इसमें ऐसा प्रॉब्लम है कि ये बैटरी से ऑन नहीं हो रहा है, डीसी से ऑन हो जाता है। बैटरी लगाकर चार्जिंग लगाएंगे तो ऑन हो जाता है, ना चार्जिंग भी सेव नहीं हो पा रहा है। आपका ज़ीरो परसेंट से ऊपर दिखाया, ज़ीरो परसेंट से ऊपर जाएगा ही नहीं। आप चार्ज लगाओगे चार्जिंग दिखाएगा, ज़ीरो परसेंट ही दिखाएगा। चाहे आपका बैटरी पचास परसेंट चार्ज हो या साठ परसेंट चार्ज हो, कितना भी हो, लेकिन आपको चार्जिंग लगाने पे आपको ज़ीरो परसेंट ही शो होगा और ये बैटरी से ऑन नहीं होगा दोस्तों। तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है जियो फ़ोन में। तो दोस्तों हम इसको कैसे एकदम इजीली रिपेयर करेंगे, तो आइए मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो पे बने रहें। एक बार हम बैटरी को भी, एक बार पहले हम चार्जिंग लगा के चेक करते हैं। चार्जिंग लगा के भी आपको दिखा देता हूँ। जैसे हमें चार्ज लगा दिया, ऊपर में देखो ज़ीरो परसेंट शो हो रहा है, देख सकते हैं ज़ीरो परसेंट शो हो रहा है। अब फ़ोन को हम एक बार ऑन भी करके देख लेंगे इस, इस चार्जिंग पे, ये चार्जिंग पे ऑन भी हो जाएगा। जैसे मैं इसको ऑन कर रहा हूँ, फ़ोन हमारा चार्जिंग और बैटरी लगा के ऑन हो जाएगा दोस्तों। तो ये प्रॉब्लम अक्सर जो दोस्तों आता है वाटर डैमेज फ़ोन में आता है, और ये फ़ोन वाटर डैमेज है और इसमें ये दिक्कत आ रहा है दोस्तों। जैसे देख रहे हैं ये पूरा ऑन हो जाएगा अभी थोड़ी देर में। तो इसको हम स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे कि इसको कैसे हम रिपेयर करेंगे। देख सकते हैं ये फ़ोन हमारा पूरा ऑन हो गया है और जैसे हम चार्जिंग कनेक्टर निकाल देते हैं कि ये जियो लिखा के अपने आप ही बंद हो जाएगा। देख सकते हैं ये अपने आप पावर ऑफ हो चुका है दोस्तों। अब इसके बाद ये ऑन होगा भी नहीं, जैसे हम ऑन करना चाहेंगे तो ये ऑन होगा भी नहीं।
तो दोस्तों एक बार आपको बैटरी को भी चेक करके दिखा देता हूँ कि बैटरी में आ, कितना वोल्टेज है, कितना चार्ज है, आपको वो भी एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं ये ऑन हो ही नहीं रहा है। मैं आपको बैटरी को चेक करके दिखा देता हूँ कि इसमें चार्ज कितना है। तो दोस्तों मीटर को आपको डी सी ट्वेंटी पे आपको रख लेना है। डी डी सी ट्वेंटी पे आपको सेट करके चेक कर लेना है आपके आपके पास जो भी बैटरी हो, क्योंकि कई बार बैटरी का भी दिक्कत रहता है। तो इसमें मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, इसमें बैटरी का प्रॉब्लम नहीं है। बैटरी आपको मैं चेक करके दिखा दे रहा हूँ। देख सकते हैं फोर पॉइंट वन थ्री आपको इसमें वोल्टेज दिखा रहा है, मतलब बैटरी बराबर चार्ज है। इतने में फ़ोन ऑन हो जाता है दोस्तों। तो इसमें बैटरी का भी दिक्कत नहीं है, बैटरी हमारा चेंज है, नया बैटरी है। तो दोस्तों एक बार और आपको दिखा दे रहा हूँ, इतना चार्ज होने के बाद भी फ़ोन हमारा ऑन नहीं हो रहा है। तो एक बार और आपको चालू करके दिखाता हूँ, फिर भी ये ऑन नहीं होगा। तो दोस्तों हम इसको कैसे रिपेयर करेंगे आइए आप जानते हैं। तो दोस्तों एक बार बोर्ड में आपको पूरा आई स्किन कर लेना है। देख सकते हैं फ़ोन अभी भी वाटर डैमेज है, कहीं कहीं पे डस्ट दिख रहा है। और ये जो प्रॉब्लम जो आता है दोस्तों, ये जो आपको बता दूं, ये बैटरी कनेक्टर है, जैसे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ये जैसे कि बैटरी कनेक्टर है। थोड़ा सा फोकस कर देता हूँ पहले, ये हमारा फोकस ले लिया है। जैसे ये बैटरी कनेक्टर है, उसके बाजू में डायोड लगा है, डायोड के बाद कैपेसिटर, कैपेसिटर के बाद फिर डायोड है, उसके जस्ट बाजू में छोटा सा आपको यहाँ पर एक रेजिस्टेंस रहता है दोस्तों, जो देख सकते हैं यहाँ पर पानी वाटर डैमेज के कारण ये ख़राब होकर निकल गया है। या हो सकता है कोई टेक्नीशियन इसको जब यहाँ पर डस्ट रहा होगा तो उसको ब्रश से साफ़ करते समय ये उखड़ गया होगा दोस्तों। और यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, इधर भी अब बहुत सारा डस्ट अभी भी पड़ा हुआ है, ये साफ़ नहीं हुआ है। ये सबको आपको बोर्ड को अच्छे से क्लीन कर लेना है, कहीं भी कोई डस्ट या शॉर्टिंग नहीं रहना चाहिए। अभी भी बहुत जगह से शॉर्टिंग है दोस्तों। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ जो रजिस्टेंस है दोस्तों, हमको रजिस्टेंस तो अगर आपके पास सेम बोर्ड पड़ा है तो वहाँ से आप निकाल करके लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसको क्या करेंगे, इसको अच्छे से थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे दोनों पॉइंटों को, और इसको एक सिंपल छोटा सा जंपर लगा देंगे दोस्तों। इसको मैं थोड़ा सा इसको अच्छे से साफ़ करके इसको आपको मैं जंपर लगा के दिखा देता हूँ, फिर हमारा ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व होता ही नहीं होता है। तो आप वीडियो पे बने रहें।
दोस्तों वीडियो में बहुत सारी आपको जानकारी मिल जाएगी। ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों, इस प्रॉब्लम के कारण आपका फ़ोन ज़ीरो परसेंट चार्ज में या एक वन परसेंट चार्ज में स्टक हो जाता है, आगे बढ़ता ही नहीं है। आप कितना भी कोशिश कर लो वो आप चार्ज होगा ही नहीं, चाहे चार्जर बदलो, बैटरी बदलो, कुछ भी बदलो। ये जो रजिस्टेंस है दोस्तों, अक्सर ये क्या है, ख़राब हो जाता है। तो आप क्या करना है, इसको सिंपल सा एक जंपर ले लेना है और आप एक जंपर लगा करके इसको छोड़ देना है। इससे क्या है, आपका जो प्रॉब्लम था दोस्तों, ये हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जैसा कि देख रहे हैं, ये मैं जंपर लगा दिया हूँ, ये हमारा जंपर लग चुका है। और एक बार आपको मैं चेक करके भी दिखा देता हूँ। तो वीडियो पे बने रहे दोस्तों। एक बार हम फिर वही बैटरी से एक बार फिर से हम एक बार ऑन करके देखते हैं फ़ोन हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। देख सकते हैं दोस्तों, हमारा जो प्रॉब्लम था वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो चुका है और फ़ोन हमारा पूरा ऑन भी हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों मैं मेरे चैनल पे ऐसे ही हार्डवेयर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड वीडियोस आते रहते हैं। तो दोस्तों आपको मेरे इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी मदद होता है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। देख सकते हैं दोस्तों, ये फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है। और दोस्तों आपको किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत होता है हार्डवेयर सॉफ्टवेयर में तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके ऊपर भी आपको वीडियो बना करके दे दूंगा। तो एक बार हम चार्जिंग लगा करके भी आपको चेक करा के दिखा देते हैं। अब परसेंट हमारा प्रॉपर दिखाएगा, जितना हमारे बैटरी पे और चार्ज है उतना ही शो करेगा दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, इसमें 97% चार्ज अब शो कर रहा है, जो कि इससे पहले हम चेक कर रहे थे 0% हमारा यहाँ पे शो कर रहा था। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब।